Everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में हम figure completion test के बारे में पढ़ेंगे। ये हमारा आठवां पार्ट है। इससे पहले अगर आपने पार्ट नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप देख सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, find the answer figure which complete the question figure. देखिए जो आंसर फिगर चार दिए गए हैं उनमें से किसी एक को चूज़ करना है जो इनकम्प्लीट क्वेश्चन फिगर को कंप्लीट करे। ठीक है, तो अब आप देख सकते हो कि क्वेश्चन फिगर के ऊपर के दो कोनों में ये शेप को देख सकते हो। ठीक है, तो नीचे वाले जो मिसिंग पार्ट को भी कंप्लीट कीजिए ऐसे। ठीक है, सेंटर में ये स्क्वायर बना हुआ है ऐसे, इसको कंप्लीट कर दीजिए, ऐसे लाइन लगेगी। ठीक है, और अंदर वाले सेंटर में जो एक और स्क्वायर है छोटा उसको भी कंप्लीट कीजिए। ठीक है, फिर आप देख सकते हो तीन लाइनें लगी हुई है ऐसे, तो एक लाइन और लगेगी। अब देखिए कि दिए गए ऑप्शन में से कौन सा हमारा सही है, तो option A is the right answer. Next question करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप देखिए कि ये लाइन लगी हुई है सीधी, मतलब टेढ़ी, और फिर इस साइड ये है। ठीक है, तो इसको कंप्लीट कीजिए। ठीक है, अब दिए गए ऑप्शन में देखिए कि ये जो हमने क्वेश्चन फिगर में लाइन लगाई है वो कौन से फिगर में नहीं है और कौन से में है। ए में तो है, बी में भी है, सी में नहीं है, डी में भी नहीं है, तो ऑप्शन ए और बी में से हमारा सही आंसर है, राइट। अब आप ऐसे देखिए, पहले तो सीधा ए बन रहा था, अब थोड़ा टेढ़ा बनेगा, ये देखिए ऐसे। ठीक है, तो सेकंड लाइन देखिए कि किस में है ये वाली, ए और बी में से हमारा एक आंसर था, सी और डी तो पहले ही गलत हो गए, तो ए में ये लाइन लगी हुई है, बी में भी होनी चाहिए थी ऐसे, बट नहीं है तो बी भी हमारा गलत, बचा क्या ए, तो A is the right answer. Figure completion test में आपको चारों ऑप्शन देखने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ मिसिंग फिगर में ये देखिए यहाँ पे कोई पार्ट होना चाहिए था, दिए गए ऑप्शन में कौन से में नहीं है, तो पहले आप जो गलत है उन पे क्रॉस कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले आप इस लाइन को देखिए, ये स्केयर बना हुआ है तो यहाँ भी एक लाइन होगी। ठीक है, तो अब क्या है, ये तीन लाइनें बनी हुई है ऐसे, तो ऐसे एक लाइन और होगी। ठीक है ना, तो ऑप्शन ए में क्या है, ये लाइन यहाँ पे गैप है और बी में भी यहाँ पे गैप है, तो हमारा ए और बी तो गलत हो गया, राइट, इस आधार पे। अब क्या है, इस फिगर को देखिए, क्वेश्चन फिगर को, उसमें ये लाइनें लगी हुई है ऐसे कर्व, ठीक है ना। तो ऐसे ही मिसिंग फिगर में भी होगी, ठीक है। इस तरह की ये कर्व लाइन हमारे सिर्फ सी फिगर में है। यहाँ पे ये देखिए, डी में क्या है, स्ट्रेट लाइन ऐसे, ठीक है। तो डी भी गलत, सी बचा हुआ है इकलौता, ये हमारा आंसर है। नेक्स्ट फिगर है, अब क्वेश्चन फिगर हमें फाइंड आउट करना है दिए गए ऑप्शन में। अब आप देख सकते हो यहाँ पे जो भी पार्ट लगेगा, ये, ये मैं नाम रख देता हूँ एक दो तीन। अब दूसरे पार्ट के ऊपर जो मैंने सर्कल लगाया है वो छोटा सा जो हिस्सा है बाहर की तरफ है, तो इसके ऊपर जो भी मैं पार्ट रखूँगा उसका एक अंदर का हिस्सा होगा जो ये और इन ये दोनों मतलब ये पार्ट आपस में फिट हो सके। तो ए तो हमारा गलत आंसर हो गया, क्योंकि दूसरा जो पार्ट है, मतलब जो क्वेश्चन फिगर में दूसरा पार्ट है उसका ऊपर का हिस्सा निकला हुआ है और इसका नीचे का, तो आपस में फिट नहीं होंगे। अब बी में देख सकते, दूसरे पार्ट में देख सकते हो, तीसरे आंसर फिगर में देख सकते हो, चौथे में भी कि ये फिट हो रहा है, ठीक है ना। अब मैं किसी और हिस्से को देखता हूँ। देखिए क्वेश्चन फिगर में मैं ये लेफ्ट साइड मान लेता हूँ, ये राइट साइड। अब लेफ्ट साइड में देखिए आप, जो ये पार्ट है दूसरा पार्ट क्वेश्चन फिगर में, इसके दो तो अंदर वाले पार्ट हैं, मतलब कि अंदर की ओर हैं, और दो हिस्से बाहर की ओर हैं, ठीक है। राइट की तरफ क्या है, तीन हिस्से बाहर की ओर और एक हिस्सा अंदर की ओर। इसके ऊपर का जो पार्ट है एक हिस्सा बाहर की ओर, तीन अंदर की ओर, ठीक है। तो अब यहाँ पे कौन सा फिगर आएगा, यहाँ पे कौन सा फिगर आएगा, चौथा नहीं आ सकता। चौथा क्यों नहीं आ सकता, क्योंकि राइट साइड में ये जो पार्ट है, और ये मैं थोड़ा दोबारा समझाता हूँ, हमने एक तो गलत कर लिया था, ठीक है ना। अब चौथा क्यों गलत हुआ है, अब देखिए जब ये पार्ट यहाँ पे रखूँगा तो ये भी एक अंदर, इसके अंदर भी कोई पार्ट फिट होना चाहिए, बट यहाँ कोई बाहर की तरफ पार्ट नहीं है जो अंदर फिट हो सके, तो इसलिए ये गलत हो गया, ठीक है। अब पहला और चौथा गलत हो गया, अब दूसरा और तीसरे में से कोई एक आंसर है, तो कौन सा आंसर सही रहेगा। देखिए अगर ये पार्ट मैं यहाँ पे रखूँ <clears throat> तो इसके अंदर ये पार्ट फिट हो जाएगा, ठीक है ना, ये वाला, और ये वाला जो हिस्सा है वो इसमें फिट हो जाएगा, ठीक है ना, ठीक। अब देख सकते हो दूसरा जो ये वाला फिगर है, इसमें दो तो ये अगर मैं ये कहूँ कि बाहर वाले हिस्से, दो तो बाहर वाले हिस्से हैं, और ये जिसके अंदर कोई पार्ट फिट होगा ये भी दो ही हैं, ठीक है ना। तो ये वाला हिस्सा यहाँ पे फिट होगा, ये हमारा सही आंसर है। तीसरा क्यों नहीं है, तीसरा पार्ट क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें क्या है, तीन ये बाहर की तरफ पार्ट निकले हुए हैं और एक अंदर की तरफ है। ऐसी स्थिति सिर्फ राइट की तरफ है, ना कि लेफ्ट की तरफ। लेफ्ट की तरफ क्या है, दो अंदर पार्ट हैं, दो बाहर की तरफ हैं, ठीक है ना। तो तीसरा भी हमारा गलत हुआ, पहला और दूसरा हम पहले ही गलत कर चुके थे, तो दूसरा हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले तो सेंटर में स्क्वायर को कंप्लीट कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो लाइन ऐसे लगी हुई है, पहले वो देखिए किस किस फिगर में है। पहले में है, दूसरे में है, तीसरा गलत हो गया, चौथा भी गलत हो गया, यहाँ पे लाइन होनी थी, तो एक और दो में से सही आंसर है, ठीक है। फिर आप देख सकते हो इस कोने से एक हॉरिजॉन्टल लाइन, लाइन एक वर्टिकल, फिर हॉरिजॉन्टल, तो अब क्या आएगी, एक वर्टिकल लाइन, ठीक है। इस, इस, इससे ये लाइन और फिर एक वर्टिकल लाइन देखिए किसमें है, सिर्फ पहले ऑप्शन में है, यहाँ पे एक लाइन होनी चाहिए थी जो नहीं है, तो बचा क्या, पहला ऑप्शन, तो ये हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए जो ये दोनों क्या हैं, एक जैसी हैं, ये दो स्केयर आमने सामने है, ठीक। तो इसके सामने भी एक स्केयर होगा, तो मैं ये स्केयर बना रहा हूँ ऐसे। तो ऐसी इस तरह से अरेंजमेंट किस में है, एक तो पहले में है, एक दूसरे में है, तीसरे में गलत है, चौथे में गलत है, राइट। तो हमारा पहला ऑप्शन और दूसरा ऑप्शन इनमें से कोई एक सही है। तो करना क्या है, अब जो अरेंजमेंट यहाँ पे है दो लाइनों की, ठीक है ना, सेम यहाँ पे बनानी है ऐसे, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा सही आंसर कौन सा है, दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, complete the question figure by selecting the correct part from answer figure, ठीक है। तो आपको इसको कंप्लीट करना है। जो पार्ट सी में है, देखिए मैं नाम रख लेता हूँ ए बी सी डी। देखिए अगर मैं यहाँ पे मिरर लगाऊँ ऐसे, तो सी का मिरर इमेज क्या है, बी, राइट। तो अगर मैं इसी मिरर का यूज़, अब मैं मिरर ऐसे लगा रहा हूँ, ठीक है ना। जब सी का मिरर इमेज बी है तो ए का मिरर इमेज डी रहेगा। तो आप क्या करिए, अगर डी मिरर इमेज है ए का तो ए फिगर बनाइए, ठीक है। सबसे पहले बाहर का सर्कल कंप्लीट कीजिए ऐसे, उसके बाद जो ये शेप बनी है डी में, इसका मिरर इमेज, ये मिरर इमेज है तो कैसी रहेगी, ये मतलब इस टाइप से, ठीक है, तो हमारा पहला ऑप्शन गलत हो गया क्योंकि सेंटर में ये है, दूसरा भी गलत हो गया और तीसरा भी गलत हो गया। कारण क्या है तीसरे गलत का? क्योंकि ये जो, ये जो बाहर वाला सर्कल था, ये सर्कल का पार्ट था, लेकिन इसमें क्या किया गया, ये इस तरह से दो लाइनों से जोड़ दिया गया, ऐसा नहीं होगा। चौथा सही है क्योंकि ये सर्कल का पार्ट है और अंदर का हिस्सा दो लाइनों से जोड़ा गया है ऐसे, ठीक है ना। तो हमारा जो ए ऑप्शन, चौथा ऑप्शन है वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही चित्र के साथ खाली जगह को भरें, ठीक है ना। अब फर्स्ट टू पार्ट में देखिए, पहला और दूसरे में ये जो कार थी ये हम साइड से देख रहे थे, अब आप ऊपर दूसरे फिगर में क्या हुआ, हम इसको ऊपर से देख रहे हैं, ठीक है ना। इसी तरह तीसरे फिगर में ये जो शेप है इसको आप सामने से देख रहे हो, साइड से। अब आप इसी को जब ऊपर से देखोगे तो ऐसा तो नहीं है कि ये शेप अब बॉल बन जाएगी, नहीं, गुड़िया बन जाएगी ये भी नहीं, गाड़ी बन जाएगी ये भी नहीं। ये शेप को जब मैं ऊपर से देखूंगा ऐसे तो मुझे ये दिखाई देगी। तो मेरा जो ए ऑप्शन है वो सही आंसर है। Thank you.